गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है सितंबर सेवन 2022 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह फिर से कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स आपके लिए लाया हूँ। तो छोटे छोटे से टॉपिक हैं, आज बहुत ज़्यादा बड़े टॉपिक नहीं हैं, लेकिन देख लेते हैं आज हम लोग क्या क्या करने वाले हैं। सबसे पहला जो टॉपिक रहने वाला है वो रहेगा EWS Quota, यानी कि जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को जो टेन परसेंट का कोटा दिया गया है, उसमें सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने सरकार से कुछ कड़वे सवाल पूछे हैं, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। कड़वे इसीलिए बोल रहा हूं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे थोड़ा सा गुस्सा हो रहा है, उसके बारे में बात। और ये कोई छोटी मोटी बेंच नहीं है भाई, ये नॉर्मल बेंच नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जो भी बात करती है ना, उसका काफ़ी ज़्यादा वेटेज होता है, इसके बारे में बात करेंगे। आ, इंडिया की पहली Nasal Vaccine बनाई गई है जो कि आपकी नाक से दी जाएगी, इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। ये काफ़ी एक ब्रेक थ्रू यहाँ पे डिस्कवरी हुआ है। आ, शेख Haseena जी इंडिया में आ गई है, तो इन्होंने कौन कौन से मुद्दों पे बात करी है, थोड़ा बहुत उसको देखेंगे। रिपीटेड सा टॉपिक है। देखिए बांग्लादेश के साथ हमारा मेन मुद्दा क्या रहता है, वोटर का ही रहता है ना, बाकी तो चीज़ें जो हो रही हैं वो तो नॉर्मल हो ही रही हैं। तो थोड़ा सा इसके बारे में बात करेंगे। एक खास रिवर के बारे में बात करेंगे जो आजकल काफ़ी सेंटर में यहाँ पे बनी हुई है। IPS यानी कि जो इंडियन पुलिस सर्विसेज होती है, जिसके लिए आप भी प्रिपरेशन कर रहे हो, एंड disabled candidate, तो जो एस्पिरेंट जो डिसेबल्ड होते हैं, दिव्यांग होते हैं, IPS ऑफिसर जो कैडर होता है उसमें उसकी भर्ती के लिए जो है सर्विसेज में किस तरह का प्रोविजन है उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस गया हुआ है। Moody's जो कि आपको पता है कि दुनिया की नंबर वन क्रेडिट एजेंसी है, उसने इंडिया की इकोनॉमी के बारे में कुछ पॉजिटिव सिग्नल दिए हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। दो, दो लाइन का टॉपिक है। फिर बात करेंगे थोड़ा सा Magsaysay Award के बारे में, Prelims के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरह का टॉपिक। और फिर आज का है editorial सेक्शन, इंपॉर्टेंट है, हालांकि थोड़ा सा फैक्चुअल जरूर है, लेकिन करने में मजा आएगा। चलिए तो पहला टॉपिक पे बढ़ते हैं सीधा। तो Supreme Court ask centre states to allay EWS quota concern, तो ये इन्होंने कहा है। कंसर्न कौन कौन से है देखिए इसके अंदर भी दिए हुए हैं, लेकिन मैं आपको अलग से बताऊंगा। देखिए इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को जब कोटा दिया गया था, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी में जो है, जब उस कौन से उसके दिया गया था, one hundred and third constitutional amendment act किया गया था, तो हमारे आर्टिकल फिफ्टीन और आर्टिकल सिक्सटीन इन दोनों के अंदर चेंजेस किए गए थे इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को कोटा देने के लिए। ये चीज़ आपको पहले से बहुत अच्छे से पता है। आपको ये नहीं पता होगा शायद कुछ बच्चों को कि जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन दिया गया है ये कौन सी कैटेगरी में दिया गया है, स्वर्ण कैटेगरी में दिया गया है, यानी कि जनरल कैटेगरी में दिया गया है। इस EWS में एस सी कैंडिडेट और एस टी कैंडिडेट्स और ओबीसी कैंडिडेट जो है वो कवर नहीं होते हैं। वैसे तो मोस्टली लोगों को ये बात भी पता होगा, बट सवाल यहाँ पे ये है कि जो रिजर्वेशन दिया गया है अकॉर्डिंग टू our constitution, उसका बेसिस क्या है ना, ये सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों। कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिस सिर्फ दो बेसिस होते हैं कि कोई भी कम्युनिटी अगर वो बैकवर्ड है इधर सोशली और इधर सोशली और एजुकेशनली, सिर्फ आप इनके बेसिस पे रिजर्वेशन दे सकते हो। इकोनॉमिक बेसिस पे रिजर्वेशन देने का ना तो कोई कभी रिजर्वेशन का आज तक मोटिव रहा है और ना ही इस बेसिस पे दिया जाता है। अगर कोई कम्युनिटी सोशली बैकवर्ड है या एजुकेशनली बैकवर्ड है, सिर्फ उनको ही रिजर्वेशन का अधिकार है, उसके अलावा कोई और रिजर्वेशन नहीं मिल सकता। ये रिजर्वेशन की जो फिलॉसफी है वो पहले दिन से एस्टेब्लिश हो चुकी थी। देखिए, ये कोई गरीबी हटाओ प्रोग्राम नहीं है रिजर्वेशन, समझ रहे हो? गरीबी हटाने के लिए तो सरकार और बहुत सारी चीज़ें चलाती है, स्कीम्स चलाती है, है ना। गरीबों को अनाज दिया जाता है, सब्सिडी दी जाती है, बहुत सारी चीज़ें हैं। गरीबी हटाओ प्रोग्राम थोड़ी ना है, ये तो सोशली जो बैकवर्डनेस है उसको हटाने का प्रोग्राम है। और एजुकेशनली जो, जो कम्युनिटीज़ जो हिस्टोरिकली जिनको एजुकेशन नहीं मिल पाया, उनका एजुकेशन से दूर रखा गया, उनको एजुकेशन देने का एक तरीका है रिजर्वेशन। तो एक तो आपकी चीज़ें थोड़ी सी समझनी पड़ेंगी, फिलॉसफी क्या है इसके पीछे। कई लोग इमोशनल हो जाते हैं लेकिन उसकी फिलॉसफी नहीं समझ पाते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ये कहा है, देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वो होती है जिसके अंदर पाँच जज या तीन पाँच जो है सात नौ इलेवन वो जजेस होते हैं। उस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने सवाल से सरकार से सवाल, देखिए वर्डिक्ट नहीं सुनाया, सिर्फ सवाल पूछा है। सरकार से ये सवाल पूछा है कि भाई पहले तो आप ये बताइए कि आपने ये जो रिजर्वेशन दिया है, रिजर्वेशन वो सिर्फ प्योरली इकोनॉमिक बेसिस पे दिया है, इसमें आपने सोशली बैकवर्डनेस, एजुकेशनली बैकवर्डनेस कुछ और आपने कंसिडर नहीं किया, तो क्या ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन नहीं है? पहले तो आप हमें ये बताइए। ये तो बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन हो गया ना। बेसिक स्ट्रक्चर क्या कहता है? बेसिक स्ट्रक्चर ये कहता है कि भाई शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या फिर जो दूसरे मोस्ट इम्पोवराइज्ड जो socially and educationally backward classes हैं, आप उनको रिजर्वेशन दे सकते हो क्योंकि आपने उनको अपलिफ्ट करना है। जो सोशली और एजुकेशनली पहले से ही अपलिफ्टेड हैं उनको अपलिफ्ट करने का क्या फ़ायदा है कि नहीं? तो ये क्या हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन नहीं है? सरकार से उन्होंने सवाल पूछा है। दूसरी बात, उन्होंने ये कहा कि ये जो आपने अमेंडमेंट किया है तो क्या यह इंदिरा साहनी जजमेंट का वायलेशन नहीं है? क्योंकि इंदिरा साहनी जजमेंट में 1992 के अंदर ये साफ कहा गया था कि भाई इकोनॉमिक क्राइटेरिया कभी भी रिजर्वेशन का बेसिस नहीं हो सकता, आप उसको ऐसा क्यों करें? तो एक तो इस जजमेंट का वायलेशन हो गया, ये हमारी आर्टिकल 14, 15, 16 का भी वायलेशन हो गया और ये हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का भी वायलेशन हो गया। और सबसे बड़ी बात, जो लक्ष्मण रेखा रखी गई थी 50% सीलिंग की, इसने उसको भी ब्रीच कर दिया। ये तो हर तरफ से देखो वायलेशन ही हो रहा है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने देखिए सवाल पूछा है सरकार से। अब बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा कि सवाल सरकार जो है कैसे इन सारे सवालों का जवाब देती है, सुप्रीम कोर्ट के उसको उसके ऊपर क्या रिएक्शन लेता है। It is going to be very interesting to see. Let's see क्या होता है इस पूरे केस में। खैर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है, छोटा सा टॉपिक है, हल्का सा। इंडिया को अपनी पहली नेसल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मिल गई है। मतलब अभी तक आपको जो वैक्सीन दी जाती थी, कैसे दी जाती थी? नीडल और सिरिंज से दी जाती थी, आपकी बाजू में इलेक्शन लगाया और इंजेक्शन लगाया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। भारत बायोटेक जो हमारी कंपनी है, इसने जो है वैक्सीन बना दी है। देखिए आप यहाँ पिक्चर देख सकते हो, जो आप नाक से भी ले सकते हो। अब ये इसकी ओरिजिनल डिस्कवरी नहीं है भारत बायोटेक की, नहीं, वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी सेंट लुइस, इस यूनिवर्सिटी ने इस, इस पूरी प्रोसेस को डिस्कवर किया था। इस कंपनी ने फिर जो है भारत बायोटेक को लाइसेंस दिया था, उस लाइसेंस के बेसिस पे फिर उन्होंने इस वैक्सीन को बनाया है, B B five one five four. ठीक है, देखिए इनका कहना है कि जो हम लोग यूजुअल वैक्सीन लेते हैं, इस वैक्सीन का रिस्पॉन्स उससे बेटर है। क्यों बेटर है? देखिए जो आपको इंजेक्शन से वैक्सीन दी जाती है आपके ब्लड में जाती है, बाद में जाकर रिएक्शन करती है, लेकिन क्यों आपकी नाक में दी जाती है ये वाली वैक्सीन, तो ये आपकी ना लोकल जो एंटीबायोटिक्स होती हैं हमारे ऊपर वाले जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, जो हमारे लंग्स का ऊपर वाला हिस्सा होता है, उस पर ज़्यादा असर करती है। और वैक्सीन में आपको यही तो चाहिए होता है ना, इसीलिए थोड़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। अब इसके ट्रायल वगैरह चल रहे हैं और वैसे तो मंजूरी मिल गई है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि ये प्राइमरी इम्यूनाइजेशन में यूज़ होगी। प्राइमरी समझते हो ना, मतलब जिसको पहले कोई भी वैक्सीन नहीं लिया था उसको भी ये वैक्सीन दी जा सकती है, not as a booster dose. Booster dose तो लाइक थर्ड डोज हो गई ना, वो तो कोई वो अलग चीज़ है। प्राइमरी वैक्सीनेशन होता है, प्राइमरी इम्यूनाइजेशन होता है। ठीक है, चलिए तो शेख Haseena जी इंडिया में आए हैं। शेख Haseena जी के इंडिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशनशिप रहे हैं शुरू से ही। और 2014 में जब मोदी जी की सरकार आई थी तो इन्होंने सबसे पहले उनके साथ जो है लैंड एग्रीमेंट किया था, जिसमें कुछ एनक्लेव्स थे पाकिस्तान के इंडिया के अंदर, इंडिया वाले पाक, सॉरी बांग्लादेश के अंदर, तो उन्होंने एक्सचेंज किया था। तो वो भी काफ़ी लैंडमार्क एक हिस्टोरिकल जो है डिसीजन था दोनों के बीच में। क्योंकि शेख Haseena जी की जो अगर आप फैमिली हिस्ट्री पढ़ोगे, इवन जब इनके पूरे परिवार को मार दिया गया था पाकिस्तानी आर्मी वगैरह के द्वारा, पाकिस्तान जब ये बांग्लादेश पाकिस्तान का पार्ट हुआ करता था, तब ये इंडिया में ही थी और छुप के रहती थी। और तो इनकी पढ़ाई लिखाई पूरा इंडिया में हुई, इनकी परिवार को पूरा इनकी इनके सिस्टर्स वगैरह भी इंडिया में ही थी। तो इंदिरा गांधी की सरकार थी उस समय, तो इनको फुल ऑन प्रोटेक्शन दिया गया। तो वो एक सेंटिमेंट जुड़े हुए हैं, तब ये काफ़ी यंग हुआ करती थी, मतलब बच्ची हुआ करती थी एक तरह से समझ लो आप। तो सेंटिमेंट जुड़े हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा क्लोज है इंडिया के। तो जब जब ये पावर में रहती हैं तो वहाँ पे हमारे रिलेशन अच्छे रहते ही रहते हैं। तो अभी ये इंडिया में आई हैं, विजिट इन्होंने किया है, तो कुछ कुछ खास मुद्दों पे तो डेफिनेटली बात होगी ही जब इतने बड़े बड़े लीडर आपस में मिलते हैं। तो सबसे बड़ा मुद्दा तो हमारा एक ही है कि भाई हमारे जो है रिवर वाटर का जो है डिस्प्यूट हमारे बीच में चलता है। इंडिया बांग्लादेश के बीच में जो है 54 कॉमन रिवर्स आती हैं जो कि ट्रांस बाउंड्री रिवर्स हैं, इधर से उधर जाती हैं। सबसे ज़्यादा जो है लंबी बाउंड्री हम लोग बांग्लादेश के साथ ही शेयर करते हैं। तो रिवर वाटर वाला तो इशू है ही। लास्ट टाइम जो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ऐसा कोई बड़ा अग्रीमेंट हुआ था वो 1996 में हुआ था, गंगा वाटर अग्रीमेंट। 28 साल के बाद जो है कुछ इस तरह के एग्रीमेंट हो रहा है। एक खास रिवर है जिस रिवर का नाम है कोशियारा रिवर। ध्यान देना है, कोशियारा रिवर। एग्जाम में 100% Prelims में यहाँ से सवाल वो पूछने वाला है, इसके बारे में थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। पिछले हफ्ते भी हम लोगों ने कोशियारा रिवर के बारे में थोड़ा पढ़ाई पढ़ा था हम लोगों ने न्यूज़पेपर में।
उसके अलावा हम लोग क्या करने वाले हैं, बांग्लादेश के जो रेलवे पर्सनल हैं उनको हम लोग ट्रेनिंग देने वाले हैं, ये भी करेंगे। उसके अलावा हम लोग एक मैत्री पावर प्लांट भी लगाने वाले हैं इतने मेगावाट का। देखिए इतना मेगावाट आपको याद करने का रिक्वायरमेंट नहीं होता एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, खाली ये नाम याद रहेगा तो वो भी हमारे लिए सफिशिएंट होता है। उसके अलावा और हम लोग कुछ कुछ चीज़ें कर रहे हैं बांग्लादेश में, है ना, टू बिलियन डॉलर का असिस्टेंस हम लोगों ने उनको दिया था। आ, फिर हम लोग एक जो है रुष्पा रेल ब्रिज भी बना रहे हैं, पुष्पा नहीं है, है ना, झुकेगा नहीं साला वो वाला नहीं, ये है रुष्पा, ये भी हम लोग वहाँ पे बना रहे हैं। उसके अलावा बांग्लादेश ने आ, इंडिया से कुछ रिक्वेस्ट किया है, आ, कुछ डिफेंस इक्विपमेंट को लेके भी, अलग अलग डिफेंस इक्विपमेंट की उन्होंने बात किया। ये कोई याद याद करने का रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई खास चीज़ें नहीं है। एग्जाम में अगर आता है तो सिंपल कोई एज एज सच कोई डिफेंस इक्विपमेंट के बारे में तो सवाल आएगा नहीं, यूजुअली रिलेशनशिप के बारे में सवाल आएगा। तो वहाँ पे आप जो है बात कर सकते हो कि जो बांग्लादेश है वो इंडिया के डिफेंस इक्विपमेंट खरीदने में इंटरेस्टेड है, दैट्स इट। इतना मेंशन कर दोगे तो that would be sufficient for your exam. अब ये कोशियारा रिवर के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। देखिए कोशियारा रिवर जो है वो ट्रिब्यूटरी नहीं है, कोशियारा रिवर जो है डिस्ट्रीब्यूटरी है। पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा, ये है distributary not the tributary. UPSC बड़ा चालाक होता है, वो इस तरह की जो स्टेटमेंट्स को ना चेंज कर स्विच कर देता है। ये बड़ी पुरानी आदत है UPSC की, अभी हम इसको लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, कैसे वो काम करता है। एक तो आपको ये पता होना चाहिए। देखिए थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको, थोड़ा अच्छे से दिखेगा। ये है आपकी सूरमा रिवर, ये है आपकी कोशियारा रिवर, और इधर से ये जो आ रही है नागालैंड से, ये है आपकी बराक रिवर, ठीक है, बराक रिवर। बराक रिवर जो है इसी के दो हिस्से टूट जाते हैं, एक बन जाता है कोशियारा और एक बन जाता है सूरमा। तो ये बराक रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरी है, ये आपको समझना पड़ेगा। बराक रिवर जो है बांग्लादेश और इंडिया के बीच में थोड़ा बाउंड्री भी बनाता है। देखिए यहाँ पे बाउंड्री बना रहा है कि नहीं बना रहा है। उसके बाद ये जब दोनों रिवर आगे बढ़ती हैं, ठीक है, तो इस पॉइंट पे जाके मिलती हैं और फिर बाद में इधर से जो मेघना रिवर जो आती है उसके अंदर मिल जाती है। अब ये भी कह सकते हो कि सूरमा रिवर और कोशियारा रिवर के मिलने से जो नई रिवर बनती है उसे हम लोग मेघना रिवर भी कहते हैं, ये भी आप कह सकते हो। तो उधर से जो ब्रह्मपुत्र आ रही है in the name of Jamuna, बाद में जो है, और फिर जमुना इधर से आई और जो हमारी गंगा इधर से आती है जिसे पद्मा कहते हैं बांग्लादेश के अंदर, तो पद्मा और जमुना जहाँ पे मिल जाती हैं, ठीक है, इधर से फिर ये आपके जो इधर से पद्मा रिवर आ गई, इधर से मेघना जो है इसको बाद में जाके यहाँ पे फाइनली ज्वाइन कर लेती है। तो गंगा इधर से आ रही है, जमुना इधर से आ रही है और पद्मा जो है फिर वो इधर से आ रही है, मेघना ने इसको आके ज्वाइन कर लिया। तो थोड़ा थोड़ा सा जो है मैप के थ्रू आप इसको हल्का फुल्का देख सकते हो यहाँ पे। फिर बाद में जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट जो है सुंदरबन डेल्टा ये रिवर यहाँ पे बनाती हैं। तो कोशियारा रिवर के बारे में थोड़ी थोड़ी नॉलेज आपको यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। बस इतना ही मेरा और काम था, बाकी तो चीज़ आपको मैंने लगभग बता ही दी है।
कंटेंट आपको मिल जाता है, कहाँ से डाउनलोड करना आपको पता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाता है, वहाँ से डाउनलोड करोगे। डिस्क्रिप्शन में आपको एक और लिंक मिलेगा हमारे एनसीईआरटी के क्लासेस का, क्योंकि अभी चार दिन के बाद ही स्टार्ट होने वाली है इलेवंथ ऑफ सितंबर से। In detail six to twelfth standard की एनसीईआरटी वो करवाई जाएगी, एकदम अच्छे से UPSC के परस्पेक्टिव से करवाई जाएंगी, क्योंकि आपको पता है कि एनसीईआरटी अगर आप कर लेते हो आपका अच्छा सा बेस तैयार हो जाता है, और जब जितना अच्छा बेस होगा उतनी ही बड़ी बिल्डिंग अच्छे तरीके से हम लोग बना सकते हैं। तो हम लोग एनसीईआरटी की क्लास में भी बाद में मिलेंगे, ठीक है जी। चलिए, कल आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, उसका आंसर आपके सामने है। तो पहला जो क्वेश्चन था वो उसका आंसर है आर्य समाज, क्योंकि कल वाला जो क्वेश्चन पढ़ा था वो भी हम लोगों ने आर्य समाज के बारे में ही पढ़ा था। उसके अलावा जो है which of the following statement are correct with reference to the Singh Sabha movement, तो इसके अंदर जो है तीनों ही चीज़ें करेक्ट हैं बिल्कुल, तो ऑल ऑफ the above इसका आंसर आ जाता है। पंडिता रमाबाई जी ने जो है 1898 के अंदर आ, मुक्ति मिशन की स्थापना की थी, जिसमें क्या होता था, जो महिलाएं विडो होती थी, जो विधवा हो जाती थी, तो उनको वहाँ पे शरण मिलती थी, शेल्टर मिलता था, उनको थोड़ा बहुत स्किल ट्रेनिंग वगैरह भी हल्का फुल्का वहाँ पे दिया जाता था, या और जो गरीब महिलाएं होती थी उनको वहाँ पे रखा जाता था, शेल्टर मिलता था, उनको पढ़ाई वढ़ाई भी करवाई जाती थी। ये 1898 की बात कर रहा हूँ, सोच के देखिए उस समय सोसाइटी कैसी रही होगी। आजकल तो हम लोग वीमेन राइट्स की बात करते हैं, है ना, फेमिनिज्म की बात करते हैं, ये था रियल फेमिनिज्म। जब आप एकदम ऐसी महिलाओं की मदद करते हो जो जिनका कोई सहारा नहीं है सोसाइटी में। आजकल तो सरकार बहुत ज़्यादा चीज़ें करती है, तब तो ब्रिटिश रूल हुआ करता था, है ना। तो दिस इज़ द थिंग. तो इसीलिए ये जो पर्सनैलिटी होती है ना, बहुत बड़ी पर्सनैलिटी होती है। हम इनको यूजुअली पढ़ते नहीं हैं, इन्हें अनसंग हीरो बोलते हैं हमारी सोसाइटी के, लेकिन UPSC कई बार घुमा फिरा के यहाँ से सवाल पूछ लेता है, क्योंकि वैसे भी आपको पता है हम लोग आज़ादी का जो है सेवेंटी फिफ्थ आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो इसमें तो ऐसे ऐसे जो हीरोज़ हैं जिनका आपने कभी नाम सुना नहीं होगा, वहाँ से जो है UPSC खोद खोद के सवाल आपसे यहाँ से निकालेगा। चलिए जी, बात करते हैं, आ, सुप्रीम कोर्ट ने IPS कैंडिडेट्स के बारे में कुछ बात कही है। देखिए जो अभी एग्जिस्टिंग रूल्स हैं ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि जो disabled candidate होते हैं वो IPS को ऑप्ट नहीं कर सकते। उनको उनका यह कहना है कि IPS सर्विस के अंदर आपको फिजिकल ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है, आपको कुछ रनिंग करनी पड़ती है, कुछ वो मतलब यूजुअली रहता है इंडियन पुलिस सर्विसेज के अंदर। तो disabled candidate जो है उसको ऑप्ट नहीं कर सकते, ऐसा एग्जिस्टिंग रूल का कहना है। लेकिन एक एनजीओ है और उस एनजीओ ने जो है इस बात को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया है। ठीक है, एनजीओ का नाम क्या है वो सब हमारे काम की बात नहीं है। उन्होंने किया है चैलेंज। उन्होंने कहा है कि भाई ये तो सरेआम डिस्क्रिमिनेशन हो गया। एक तरफ तो आप कहते हो कि डिसेबल्ड जो कम्युनिटी है, जो दिव्यांग कम्युनिटी है, उसको हम लोगों ने समाज का हिस्सा बनाना है, दूसरी तरफ से आप उनको रूल बना के जो है समाज से काट रहे हो, ये कहाँ का न्याय हुआ, है ना, ये तो कोई बात नहीं हुई। तो उस चक्कर में जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये पीआईएल फाइल किया गया तो सुप्रीम कोर्ट ने सवाल सरकार से कुछ सवाल पूछे हैं। सरकार का देखना है क्या उसमें जवाब देगी, लेकिन इस एनजीओ ने कुछ बढ़िया बढ़िया यहाँ पे जो है दलीलें दी हैं, है ना, जैसे हम लोग मूवीज़ में देखते हैं ना, वो कोर्ट के अंदर दलीलें पेश की जाती हैं। तो एनजीओ की तरफ से जो वकील साहब हैं उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि सर आप ये देखिए, इजराइल, अमेरिका, कनाडा और भी बहुत सारी कंट्रीज़ में जब डिसेबल्ड पर्सन को अकोमोडेट किया जा सकता है पुलिस सर्विसेज के अंदर, तो इंडिया में क्यों नहीं किया जा सकता? सबसे बड़ी बात तो ये है। इसका मतलब ये है कि इंडिया की जो सोसाइटी है वो रिग्रेसिव सोसाइटी है डिसेबल्ड पर्सनस को लेके, और ये जो सोसाइटी है वो काफ़ी प्रोग्रेसिव सोसाइटी है। तो इससे तो समाज में जो सिग्नल है वो अच्छा नहीं जा रहा है, पहली बात ये। दूसरी बात इन्होंने ये कहा कि IPS जब हम ऑफिसर्स की बात करते हैं, पुलिस सर्विसेज की हम लोग जब बात करते हैं, यहाँ पे हमेशा गुंडों के पीछे थोड़ी दौड़ना है। कुछ ऐसे महकमे भी तो होते हैं जहाँ पे आपको फिजिकल पावर की रिक्वायरमेंट होती ही नहीं, जैसे साइबर क्राइम विंग हो गया। हमारे साइबर क्राइम विंग में ऑलरेडी जो है भैया मैन पावर बहुत कम है, तो क्या हम इनको यहाँ अकोमोडेट नहीं कर सकते क्या? डेफिनेटली कर सकते हैं, तो यहाँ पे इनको करिए। इन्होंने ये भी बात कही। उन्होंने ये भी बात कही कि देखिए अगर हम रूल्स की बात करते हैं ना, तो रूल्स किस लिए बनते हैं? रूल्स तो चेंज करने के लिए ही बनते हैं। 500 साल पहले रूल कुछ और हुआ करता था, 300 साल पहले कुछ और होता था, 50 साल पहले कुछ और होता था, 2020 में कुछ और था। तो रूल तो चेंज होने के लिए बने हैं ना। कुछ साल पहले तो ये भी रूल था कि महिलाएं जो है वो IPS नहीं बन सकती, उस रूल को भी हम लोगों ने चेंज किया है ना। तो डिसेबल्ड वाले रूल को चेंज करने में क्या आफत आ रही है? आप इसको भी चेंज करिए। हाँ, जो ट्रेनिंग का प्रोसीजर होता है आपको उसके अंदर चेंज करना पड़ेगा, वो बात तो है, मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, लेकिन करिए। अब पहले तो एनडीए के अंदर भी लड़कियां अलाउड नहीं थी, अब उसके अंदर भी लड़कियां अलाउ कर दी गई हैं। आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में भी वीमेन अलाउड नहीं थी, वहाँ पे भी अलाउ कर दी गई हैं, राइट। चीज़ें चेंज हो रही है ना, तो इसको आप चेंज क्यों नहीं कर सकते? और सीआरपीएफ वगैरह में भी जो है, केरला पुलिस वगैरह में और दिल्ली पुलिस में जो है ज्वाइन कर सकते हैं जो है दिव्यांग पर्सन, तो यहाँ पे क्यों नहीं कर सकते हैं? तो क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है इन सज्जन को भाई? तो इन्होंने ये सवाल पूछा है। अब ये देखना बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट इसके ऊपर क्या जवाब देती है, राइट। मजा आएगा इसको पढ़ने में। आगे बढ़ते हैं। Global challenges won't dent India's recovery says Moody's. तो Moody's क्रेडिट एजेंसी है, तो जब मूडी, एस एंड पी है ना, ये कुछ ऐसी एजेंसीज होती हैं, काफ़ी वैल्यू है इनका दुनिया में। तो जब ये बात बोलती हैं तो इनकी बात जो बड़ी ध्यान से सुनी जाती है, काफ़ी अनबायस्ड भी रहता है, तो काफ़ी अच्छे से स्टडी करते हैं, बहुत एक्सपर्ट होते हैं। इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट इंडिया के भी हैं, अमेरिका, यूरोप यूरोप इधर उधर से आते हैं। तो इनका ये कहना है कि भाई देखो, दुनिया भर में हल्ला तो मच रहा हुआ है, है ना, इकोनॉमी डाउन जा रही है, यूरोप रिसेशन में आने वाला है, अमेरिका में रिसेशन हो सकता है। उस केस में इंडिया की इकोनॉमी जो है एक ब्राइट स्पॉट के जैसी है। इनका यह कहना है कि ऐसे बहुत कम चांसेस हैं कि दुनिया में जो चीज़ें हो रही हैं वो इंडिया की इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं करेंगी। हम लोग एक डिसेंट ग्रोथ को मैनेज कर सकते हैं। डिसेंट मतलब समझ रहे हो ना, 7.6% ग्रोथ, इतनी बात हम लोग कर रहे हैं, 10% प्लस की बात नहीं कर रहे हैं। अब देखिए इलेक्शन रैलियां होती हैं, वहाँ पे सरकार बोलती है हम तो 15% करेंगे, 20% करेंगे, वो तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। चाइना भी 2-3% की बात करता है, जिस हिसाब से दुनिया भर की चीज़ें चल रही हैं। खैर 7.6% भी ठीक ठाक सही है, बहुत अच्छा तो नहीं कहेंगे हम लोग, जिस तरह से पिछले 2 साल में हमारी इकोनॉमी ने डाउन गई है, तो खैर जब चीज़ें ही अच्छी नहीं चली है ग्लोबली तो भाई इंडिया के ऊपर इंपैक्ट तो पड़ेगा ही। तो इन्होंने ये कहा है कि बहुत दिक्कत नहीं है, हालांकि रशिया यूक्रेन क्राइसिस चल रहा है, हायर इन्फ्लेशन भी है, चैलेंज तो हैं, लेकिन इंडिया जो है वो ठीक ठाक मेंटेन कर लेगा, इन्होंने ये कहा। हाँ, वो बात अलग है कि इन्होंने इंडिया की जो जीडीपी फोरकास्ट है उसको थोड़ा सा कम कर दिया। पहले ये 7.8 और 7.9 के परसेंट था, अब इन्होंने 7.6% कर दिया है फॉर 22 एंड 23। कुछ रीजन इन्होंने बताए हैं कि भाई इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट भी हाई कर दिया है, जिसकी वजह से मार्केट में मनी सप्लाई जो है कम हो गई है, तो लोगों को जो है पैसा वैसा मिलना बड़ा मुश्किल हो रहा है, इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे, वो दिक्कत भी है। मानसून का भी भाई भरोसा नहीं है, आपको देखा अनइवन मानसून चल रहा है, है ना। यूपी में ड्राइनेस चल रही है, कर्नाटका में आपने देखा होगा अनअकैडमी के जो, अनअकैडमी तो पता ही है ना आपको, अनअकैडमी के जो को फाउंडर हैं गौरव मुंजाल जी, भाई उनके घर में पानी घुस गया, वो वो बेचारे ट्रैक्टर के ऊपर अपने घर का सामान और कुत्ते वुत्ते को लेके जा रहे हैं कर्नाटका के अंदर, बड़ी बड़ी कंपनीज के ऑफिस डूब गए। तो कहीं पे ड्राइनेस चल रही है, ड्रोट आया हुआ है, कहीं पे हालत बहुत ख़राब है, तो जिसकी वजह से जो एग्रीकल्चर ग्रोथ में कुछ फ़र्क पड़ सकता है, तो इन्होंने ये बात भी कही है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं, थोड़ा बहुत आप देख सकते हो। ये जो देखिए परसेंटेज वगैरह लगातार न्यूज़पेपर वगैरह में आता है, इतना ज़्यादा आपको पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। कितना याद करोगे परसेंटेज, कॉन्सेप्ट पकड़ना है, उसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। डेट वेट परसेंटेज तो बाद में होता रहेगा। अब देखिए एक छोटा सा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, the controversy over K K Shailaja's nomination for the Ramon Magsaysay award. देखिए कि ये जो शैलजा जी हैं वो केरला के जो है हेल्थ मिनिस्टर रही हैं और कोविड नाइन्टीन का टाइम इन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया, इसमें कोई डाउट नहीं है। केरला का जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंडिया के किसी भी स्टेट से बहुत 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 बेटर है। केरला के हेल्थ के पूरे स्ट्रक्चर को आप यूरोप के हेल्थ के स्ट्रक्चर से मेजर कर सकते हो, इतना ज़बरदस्त है। इन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया, तो इनको जो है रोमन Magsaysay Award के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन इन्होंने प्यार से डिक्लाइन कर दिया। तो ऑफर उन्होंने दिया, इन्होंने कर दिया डिक्लाइन कि महाराज हम लोग आपसे अवार्ड नहीं ले सकते, जिसकी वजह से थोड़ी सी कंट्रोवर्सी है। कंट्रोवर्सी क्या आपको वैसे मैं बता देता हूँ हल्का सा। कंट्रोवर्सी ये है कि केरला के अंदर है भाई कम्युनिस्ट की कम्युनिज्म जो है कम्युनिस्ट सरकार है, और ये जो Magsaysay Award जिनको दिया जाता है वो फिलीपींस के लीडर हुआ करते थे नाइनटीन फोर्टीज़ में, नाइनटीन फिफ्टीज़ में, वो फिलीपींस के प्रेसिडेंट थे उस समय, और वो भैया बहुत बड़े वाले एंटी कम्युनिस्ट थे। जब उनकी सरकार पावर में थी तो उन्होंने एंटी कम्युनिस्ट जो है मूवमेंट चलाई थी फिलीपींस के अंदर, और केरला की सरकार जो है वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है, तो उन्होंने कहा कि भाई हम उनसे कैसे ले सकते हैं, इन्होंने तो जो है कम्युनिस्ट के ऊपर अत्याचार किए हैं, तो इन्होंने उसको लेने से कर दिया है यहाँ पे मना। वैसे Magsaysay Award को दुनिया भर में कहा जाता है कि ये इंडिया, सॉरी इंडिया का नहीं, एशिया का नोबेल प्राइज़ के बराबर जो है इसको माना जाता है।
नोबेल प्राइज़ के बराबर माना जाता है। जैसे वर्ल्ड में नोबेल प्राइज़ की इज्जत है, वैसे ही एशिया में रा-, रोमन Magsaysay Award की भी इज्जत है। केजरीवाल जी को मिला हुआ है, बहुत सारी पर्सनैलिटी इंडिया में 50 प्लस पर्सनैलिटीज़ को जो है ये मिला हुआ है। एनडीटीवी के जो, अ, रवीश कुमार हैं उनको भी मिला हुआ है, है ना, बहुत सारे लोगों को मिला हुआ है। थोड़ा सा आपको बता देता हूँ Prelims के पर्सपेक्टिव से, 1957 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो जो रोमन मैग्सेसे थे वो फिलीपींस के, अ, जो है प्रेसिडेंट रहे, आपको मैंने पहले ही बता चुका हूँ। 2009 तक जो है इसको 5 कैटेगरी के अंदर दिया जाता था, government services, public service, community leadership, journalism, literature and the creative communication, ठीक है, and peace and the international understanding. अभी 2009 के बाद एक और कैटेगरी इसमें ऐड कर दी गई है, एमरजेंट लीडरशिप। ये थोड़ा सा आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। एक सर्टिफिकेट मिलता है, एक मेडल मिलता है, थोड़ा सा कैश प्राइज मिलता है, बस इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। हर साल जो है इंडिया में किसको मिलता है जब ये अवार्ड, तो वो आपको याद हो सकता होना चाहिए, Prelims में वो पूछ लेता है कई बार, ठीक है। चलिए आज का जो लास्ट हमारे पास आता है वो कहता है कि India 7% plus annual growth and the realities. देखिए किसने लिखा है आर्टिकल, पहले तो ये देखना भी जरूरी है। सी रंगाराजन एंड डी के श्रीवास्तव, भैया इंडिया के सबसे बड़े इकोनॉमिस्ट और पॉलिसी मेकर्स में इनका नाम है। वो आप इनको इकोनॉमी में पढ़ते भी हैं, रंगाराजन जी की स्कीम को पढ़ते हैं। जब पॉवर्टी एस्टिमेशन की बात करते हैं तो रंगाराजन कमेटी के बारे में भी हम लोग पढ़ते हैं। आ, प्लानिंग कमीशन के चेयरपर्सन भी रहे हैं, बहुत बड़े पॉलिसी मेकर भी रहे हैं मनमोहन सिंह जी की सरकार में, बहुत बड़े इंसान हैं, इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में इनका नाम है। तो इतना बड़ा आदमी भाई कुछ अगर बात करेगा इंडियन इकोनॉमी के बारे में तो हम कौन होते हैं गुस्ताखी करने वाले, तो हम तो इनको पढ़ेंगे ही, है ना। तो क्या कहा इन्होंने, देखिए अभी हम लोगों ने 3-4 दिन पहले भी बात किया था कि क्वार्टर फर्स्ट के आंकड़े सामने आ चुके हैं जीडीपी के, और हमारी क्वार्टर वन की ग्रोथ रही है 13.5%। दिखने में डिसेंट लग रहा है, लेकिन आरबीआई ने जितना एस्टिमेशन लगाया था 16.2%, उसके कंपैरिजन में कम है। क्वार्टर वन की मैं बात कर रहा हूँ, क्वार्टर टू थ्री फोर तो आप छोड़ दीजिए, है ना, वो तो आरबीआई ने भी उसका एस्टिमेशन जो है 5 6 7% से ज़्यादा लगाया नहीं है। क्वार्टर वन के अंदर एस्टिमेशन थोड़ा लगाया जाता है, एक्स्ट्रा लगाया जाता है, क्योंकि जो है उस समय एग्रीकल्चर का जो है टाइम होता है, मानसून आ रहा होता है, हमारी जो है क्रॉप्स वगैरह लगनी शुरू होती हैं, तो और आखिरी पीरियड होता है ना वो, तो जीएसटी कलेक्शन वगैरह सब कुछ आता है, तो इसलिए जो है थोड़ा सा ज़्यादा लगाया जाता है क्वार्टर वन वाला। खैर, तो कोविड नाइन्टीन से अगर कंपैरिजन करें, कोविड नाइन्टीन आने से पहले हमारी जीडीपी पता कितनी थी? 35 लाख करोड़, ठीक है, इन क्वार्टर वन। अभी कितनी हुई है? 36.9 लाख करोड़ इन क्वार्टर वन। तो हम लोग किससे कंपेयर कर रहे हैं? 2019-20 से कंपेयर कर रहे हैं। सिर्फ देखिए कितना फर्क है, 1 लाख करोड़ मैक्सिमम।
ओनली 3.8% की ग्रोथ हुई है। तो आप ये समझ लो पिछले ढाई तीन साल में हमारी ग्रोथ जो है क्वार्टर वन के अंदर सिर्फ पॉइंट थ्री पॉइंट एट परसेंट हुई है। आगे मैं पहले ही बता चुका हूँ, आरबीआई ने सीधा सीधा बोल दिया है कि एकदम अच्छी रिकवरी करने में हमें 2035 तक का टाइम लगेगा। कोविड ने हमारी इकोनॉमी को इतना पीछे कर दिया है, 2035 में हम लोग रिकवर होने वाले हैं। तो सोच के देखिए, बहुत बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। इन्होंने ये कहा कि क्या इंडिकेट करता है ये, ये चीज़ क्या इंडिकेट करती है? ये इंडिकेट करती है कि भाई अभी जो है हमारी इकोनॉमी जो है वो नॉर्मलाइज नहीं हुई है, अभी कुछ दिक्कत है, कुछ एरियाज में ग्रोथ हुई है। कौन कौन से एरिया में ग्रोथ हुई है देखिए, जैसे इन्होंने बात किया, एक तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, ठीक है, इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हुई है 12.7%, जो कि हमारी नेशनल एवरेज से काफ़ी अच्छी है। उसके अलावा डिफेंस सर्विसेज में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट हुआ है, 26% हुआ है। ट्रेड, होटल, ट्रांसपोर्ट, अब तो इकोनॉमी ओपन हो गई है ना, तो ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ करना शुरू कर दिया है 25.7% के हिसाब से। ये पिछले साल से कंपेयर कर रहे हैं, क्योंकि पिछले साल तो लॉकडाउन लगा हुआ था, तो उसकी कंपैरिजन में तो ऑफकोर्स ज़्यादा होना ही होना है, है ना। और फिर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी को जो रुक गई थी वो भी थोड़ी चलना शुरू हो गया, इलेक्ट्रिसिटी डिमांड इंक्रीज हो गई है, वाटर सप्लाई वगैरह वो सब, ये कुछ एरिया हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है। एग्रीकल्चर सेक्टर ऐसा है जिसने कोविड नाइन्टीन के दौरान भी अच्छा परफॉर्म किया था, अभी भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है 4.5%, ठीक है, which is higher than our overall average. फिर मैन्युफैक्चरिंग ने यहाँ पे थोड़ा सा निराश हम लोगों को किया है, और यही एक्चुअली सबसे बड़ा दुख का कारण भी है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हम लोग उम्मीद करते हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। देखिए एग्रीकल्चर सेक्टर में जो एम्प्लॉयमेंट होता है वो तो ओवरबर्डन है, है ना, वो तो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में क्योंकि स्किल्ड लेबर होती है, तो यहाँ पे अगर मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ कम हो रही है, ये थोड़ा जो है चिंता का यहाँ पे विषय है, ये थोड़ी देखने वाली बात है। उसके बाद इन्होंने कहा कि भाई इंटरनेशनल डिमांड तो देखिए धीरे धीरे बढ़ती है, लेकिन डोमेस्टिक डिमांड बढ़ना शुरू हो गया है। लोग जो है प्राइवेट कंजम्पशन करना शुरू कर दिया है, है ना। लोग ट्रैवलिंग कर रहे हैं, वो रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, मूवीज़ में जा रहे हैं, मोबाइल फ़ोन परचेज कर रहे हैं, घर का सामान परचेज कर रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं। प्राइवेट कंजप्शन जो है वो इंक्रीज हुआ है, which is a good thing in India अभी के लिए, है ना। तो कुछ कुछ चीज़ें उन्होंने यहाँ पे कही है। एक जो यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कत है अभी फिलहाल वो है एक्सपोर्ट हम लोग काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं इंपोर्ट के कंपैरिजन में, राइट। और जिसकी वजह से हमारा जो है फिस्कल डेफिसिट है वो भी काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। दिक्कत वही आपको पता है कि जो ग्लोबल प्राइसेस हैं ऑयल के वो बहुत ज़्यादा हैं, है ना, तो डेफिनेटली वो तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। इसके अलावा जो इंडिया में फिस्कल डेफिसिट बढ़ रहा है उसका एक रीज़न ये भी है कि हम लोग इंटरमीडिएट गुड्स को काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं। इंटरमीडिएट गुड आप समझते हो ना, जिसको फाइनल प्रोडक्ट बनाने में यूज़ करते हैं। जैसे एग्जांपल आपको देता हूँ, जैसे आपने गाड़ी बनानी है, ठीक है, वो आपका फाइनल प्रोडक्ट है, लेकिन उसके जो टायर होते हैं, ठीक है, उसके लिए जो स्टील आती है, जो उसके लिए रबड़ आती है, जो उसके लिए सॉफ्टवेयर आता है, वो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स होते हैं जिसको बनाने में यूज होते हैं।
इन, जब फाइनल प्रोडक्ट इंडिया में बन रहा है लेकिन इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स को हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, तो हम जो मेक इन इंडिया के अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो भाई लोकल मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो सामान तो बाहर से मंगवाना पड़ेगा ना, उस तो इसलिए इंपोर्ट करना पड़ेगा, इसलिए ये भी फिस्कल डेफिसिट का एक रीजन यहाँ पे हो सकता है अकॉर्डिंग टू रंगाराजन जी। ठीक है, उसके अलावा कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने और कही यहाँ पे कही हैं। इन्होंने ये कहा है कि दो ऐसी जो है, देखिए two important areas of the policy support for this purpose would be to further increase in the investment. तो क्या कर सकते हैं हम लोग, इन्वेस्टमेंट के अंदर आपको और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, मतलब इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि जब इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, नई नई इंडस्ट्रियाँ खड़ी होंगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, वो सब कुछ होने वाला है ना। एक तो इन्होंने कुछ कुछ चीज़ें ये कही हैं। और एक्सपोर्ट को जो है थोड़ा आप बढ़ाइए, इंपोर्ट को थोड़ा कम करिए, तो कुछ कुछ चीज़ें हैं। परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स भी जो थोड़ा सा 56.4% रहा है, इसके बारे में हम लोग ना मेरे ख्याल से 10 बार बात कर चुके होंगे। ये एक सर्वे टाइप का रहता है जिसमें जो है लोगों से सवाल पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और ये पूछा जाता है कि भाई आप ये बताइए कि इंडिया की इकोनॉमी के बारे में क्या सोचते हो, इंक्रीज करेगी, डिक्रीज करेगी, चेंज नहीं होगी, ऐसा ऐसा पूछा जाता है। तो अगर ज़्यादातर लोग सवाल बोलते हैं कि इंक्रीज होगी इंडिया की इकोनॉमी, ठीक है, तो उसके हिसाब से स्कोर किया जाता है, और वो जब स्कोर 50 के प्लस होता है मतलब इकोनॉमी एक्सपेंड करेगी, 50 से कम होता है मतलब इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करेगी, और अगर 50 पे रहता है तो वो चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आंकड़े कितने दिखा रहे हैं, 56.4%। इसका मतलब यो लोग ज़्यादातर इंडिया में लोग ये सोचते हैं कि इंडिया की इकोनॉमी एक्सपेंड करेगी, ग्रो करेगी। तो जब लोग ये सोचते हैं तो मतलब पॉजिटिव माहौल है दुनिया में, इंडिया में, है ना, तो ये भी दिखाता है। तो इसीलिए फ्यूचर थोड़ा सा आप यहाँ पे कह सकते हो ब्राइट है, राइट। उसके अलावा शेड्यूल कमर्शियल जो बैंक्स हैं हमारे भाई, वो, वो भी क्रेडिट उनका इंक्रीज हुआ है, मतलब वो भी लोन वगैरह दे रहे हैं टाटा बिरला अंबानी को, है ना। अब तो पहले हमेशा मैं टाटा बिरला अंबानी बोलता था, अब टाटा बिरला अंबानी और अडानी, है ना, चारों को बोलना पड़ेगा। तो लोन दिए जा रहे हैं भर भर के, तो इससे ग्रोथ ही होती है कम से कम, है ना। और हमारी सरकार का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो भी ग्रो हो रहा है, तो पॉजिटिव साइंस हैं, ऐसी बात नहीं है, अच्छे साइन है। और क्या कर सकते हैं इनके अलावा, तो देखिए इन्वेस्टमेंट रेट बढ़ा है, लेकिन इसको और ज़्यादा इंक्रीज करने की रिक्वायरमेंट है। प्राइवेट कैपिटल एक्सपेंडिचर आप और ज़्यादा बढ़ाइए, ठीक है, कॉर्पोरेट का भी बढ़ाइए और नॉन कॉर्पोरेट का भी बढ़ाइए, दोनों इंक्रीज होने चाहिए ताकि रोबस्ट ग्रोथ रहे, है ना। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा और अट्रैक्ट करने की यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट जो है उसको भी पिकअप कर किया जाना ज़रूरी है। आप हमेशा एफडीआई के ऊपर जो है रिलाई नहीं कर सकते, डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट को भी बढ़ाइए आप यहाँ पे, है ना। और जो छोटी छोटी बोटल नेक्स हैं, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, पावर की डिमांड हो गई, है ना, स्किल का क्रंच हो गया, हमारे पास स्किल्ड मैन पावर नहीं है, आप उन चीज़ों को थोड़ा सा यहाँ पे इंप्रूव करिए। एग्रीकल्चर के अंदर इन्वेस्टमेंट करिए, है ना, डिजास्टर मैनेजमेंट अच्छे तरीके से करिए। तो ये कुछ कुछ चीज़ें बोटल नेक सरकार को हटाने की रिक्वायरमेंट है। तो हमारा अच्छा है, मतलब इतना बुरा हालत नहीं है जिस हिसाब दुनिया में आप देख रहे हो।
ठीक ठाक मैनेज हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। हमारी करेंसी डाउन हो रही है नो डाउट, लेकिन अगर आप एशिया की या वर्ल्ड की दूसरी करेंसीज को देखो, है ना, डॉलर वॉलर को छोड़ के, यूजली मोस्टली करेंसी की काफ़ी हालत ख़राब है इंडिया की करेंसी के हिसाब से। ठीक ठाक मैनेज कर रहे हैं और होता भी है, डेवलपिंग कंट्री है, अगर इतना नहीं करोगे तो भैया फिर क्या ही करोगे, है ना। डेवलपिंग कंट्री भी तो ग्रो करता ही करता है। तो जैसे आप बाइक चला रहे हो, अब बाइक को आप जो है 40, 50, 60, 70, 80 यहाँ तक आराम से लेके जा सकते, कोई दिक्कत नहीं होती है। 80 के बाद जो है आप एकदम से स्पीड को 120 नहीं कर सकते। और मान लो आप 120 पे चले भी गए, अब आप 120 को 150 थोड़ी कर सकते हो, है ना। तो 120 के बाद तो वही चलेगा 120, 1, 119, 1, तो एक मैक्सिमम लिमिट पे पहुंचने के बाद जो है आपसे उतनी ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन नहीं होती है, क्योंकि ऑलरेडी आप पीक पॉइंट पे पहुंच चुके हो, तो पीक पॉइंट से और आगे कहाँ जाओगे। तो वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं और आप इनको देखोगे तो इनकी ग्रोथ रहती है 1% 2%, क्योंकि ये पीक पे ऑलरेडी पहुंच चुके हैं, तो वहां से इनको बहुत ज़्यादा आगे जाना नहीं है। हमारी इकोनॉमी अभी हमारी शुरुआत है, अभी हम लोग तो 40-50 की स्पीड पे हैं, अभी हमको आपको 70, 80, 120 तक लेके जाना है गाड़ी को, है ना। तो इसीलिए जो है ग्रोथ हमारी यहाँ पे ज़्यादा नज़र आती है, डेवलपिंग कंट्री में हमेशा ऐसा होता है। जब वो कंट्रीज डेवलप कर रही थी आप कुछ सौ डेढ़ सौ साल पहले, तो उनकी ग्रोथ हुआ करती थी 20-25%, तो इतनी हुआ करती थी, लेकिन पीक पे पहुंच गए हैं तो कम हो गई ऑफ कोर्स, है ना। अभी तो चीज़ें हो गई हैं। चलिए, तो कुछ एडिशनल आर्टिकल भी हैं दोस्तों आपके लिए, तो ये तो आप छोड़ ही देना, इसमें कोई खास है नहीं, है ना। ये वाला पढ़ सकते हो, ये editorial सेक्शन का ही है, बर्डन दैट वीमेन बियर, तो ये थोड़ा अच्छा मुझे लगा, आप इसको पढ़ सकते हो। ये कोई कोड वाला आपको पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ऐसे फालतू वालतू का मीटिंग हर बार होता रहता है, हर किसी को करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। कुछ बड़ी चीज़ होती है तो कर सकते हैं। ये थोड़ा आप कर सकते हो पोल्यूशन के बारे में। और ये यूनाइटेड नेशन ने जो है श्रीलंका के ह्यूमन राइट्स को के बारे में कुछ बात यहाँ पे कही है। एक्चुअली श्रीलंका के अंदर कुछ साल पहले जब लिट्टे के अगेंस्ट में उन्होंने वॉर किया था, सिविल वॉर चल रहा था जब श्रीलंका के अंदर, श्रीलंका की आर्मी ने जो है लाखों करोड़ों की संख्या में वहाँ पे तमिल नागरिकों को मारा था, औरतों का रेप किया गया, बच्चों को मारा गया। तो उसके लिए जो है यूनाइटेड नेशन क्या ह्यूमन राइट जो काउंसिल है वो श्रीलंका के अगेंस्ट में रेजोल्यूशन लेके आता है, ठीक है। तो उसके बारे में ही इन्होंने यहाँ पे बात कही है। बाकी हो सकता है भाई अफ्रीकन चीता को जो है मोदी जी के जन्मदिन पे आ जाए, पहले कोशिश कर रही थी सरकार के 15 अगस्त को आ जाए, है ना, माहौल बनता है ना, बोलने के लिए बहुत कुछ हो जाता है। अभी सोच रहे हैं कि भैया मोदी जी अपने बर्थडे पे वो जो है वो शेर ही लेके आ जाएं, ये होती है ना <laughs> चीज़। तो लेट्स सी क्या रहेगा, अभी तो टेस्टिंग वेस्टिंग चल रही है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था, मज़ा आया मुझे आज करने में आर्टिकल्स और वो सब कुछ अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा हाई प्रोफाइल तो नहीं थे बट डिसेंट थे, है ना। चलिए आज के लिए इतना ही है, thank you very much, all the best and जय हिंद।